Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में हम कुछ फिर से डिफरेंट करने वाले हैं। So let's get started. So guys, पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूं जहां पे मैंने आपको बताया था Studio Monitors कैसे connect करोगे डायरेक्टली अपने pc के साथ। अगर वीडियो नहीं देखी है सो कार्ट में लिंक मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। एंड आज इस वीडियो में हम और भी ज़्यादा कुछ तूफानी करने वाले हैं। क्या है, हम अपने Studio Monitors को connect करेंगे अपने फ़ोन के साथ। क्या पॉसिबल है Mobile Phone, एंड्रॉयड फ़ोन के साथ Studio Monitors? देखते हैं। सो गाइस, ये है Studio Monitors KRK Rocket 5 generation 3। And मैंने लास्ट एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने आपको ये connect कैसे करेंगे अपने Audio Interface के साथ वो बताया था। सो अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं करा है सो कार्ट में लिंक मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। एंड आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या आप अपने Studio Monitors को अपने Mobile Phone से connect कर सकते हो एंड आउटपुट उसमें से ले सकते हो। वैसे इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने आपको बताया था कि आप विदाउट Audio Interface या फिर sound card के इन Studio Monitors को या फिर कोई भी Studio Monitors को कैसे डायरेक्टली अपने सिस्टम से connect करके प्ले करोगे। सो, अगर आपने वो वीडियो भी नहीं देखा है सो उसका भी लिंक आपको कार्ड में मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। सो, यहाँ पे मैंने RCA केबल्स का अगेन यूज़ कर रहा हूँ, उस वीडियो में भी मैंने करा था। एंड RCA का दूसरा जो एंड है वो भी RCA है। एंड यहाँ पे मैंने एक कनेक्टर को, ऑडियो कनेक्टर को यहाँ पे connect किया है। आप देख सकते हो इस टाइप का ये है, ये है हमारी RCA केबल्स। सो ये है RCA केबल्स एंड ये है वो पोर्ट। सो कनेक्टर, कन्वर्टर कुछ भी बोल सकते हो। सो यहाँ से इन दोनों को किया connect और ये हमारा बन गया 3.5 mm का ऑडियो जैक। सो अब इसको करेंगे हम connect. सो फ़ोन में लेकर आता हूँ एंड इसको करते हैं connect. सो यहाँ पे मैं ले आया हूँ अपना फ़ोन एंड अब इसको करेंगे हम connect. सो, ये काफ़ी रिस्की वाली चीज़ है क्योंकि केबल्स कई बार हिलती हैं और अगर केबल्स हिलेंगी सो हो सकता है आपके Studio Monitors भी डैमेज हो जाएं। जो खर पर खिस फिस इस टाइप की जो आवाज़ें होती हैं उससे आपके Studio Monitors डैमेज हो सकते हैं। सो, यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे करता हूँ connect. ये देखो मैंने कर दिया है। एंड अब यहाँ पे Studio Monitors अभी मेरे ऑफ हैं। सो यहाँ पे सबसे पहले मैं नीचे वॉल्यूम कर लेता हूँ एंड यहाँ पे NCS का music प्ले करते हैं और धीरे धीरे वॉल्यूम को एनेबल करेंगे। सो अब ऑन कर लेते हैं। एक ऑन किया एंड ये किया दूसरा और अब धीरे धीरे वॉल्यूम को प्ले करते हैं।
सो, जैसा कि अभी आपने सुना था कि वो खिस पिस वाली आवाज़ आई थी, Studio Monitors मेरे डैमेज हो सकते हैं, बट मैं आप लोगों के लिए ये रिस्क ले रहा हूँ। सो, अब वॉल्यूम को धीरे धीरे करते हैं इंक्रीज
Body, your body like a drum. On top, boy, take it, take it like a boom. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. I create the world in the womb I am.
The keepers of our style are being missed.
And यहाँ पे आ गया है हमारे पास add,
But there is a special one for a job like this. Challenge conventions fearlessly or sharpen that look with a masterstroke.
जो स्किप भी नहीं हो रहा है।
The power to be you is now with you. Beard it your way with Philips OneBlade.
You made a mistake, underestimate
Shit. So इस टाइप से आपके स्पीकर्स जो है वो डैमेज हो सकते हैं। बहुत हो गया, बहुत रिस्क ले लिया, अब मैं इसको करता हूँ बंद। सो, यहाँ पे मैंने ये निकाल दिया है एंड एक बारी फ़ोन पे भी प्ले कर देता हूँ।
what you've taken on. I'm out of the cage, 'cause you opened the door. You're as innocent.
सो, यहाँ पे फ़ोन से गाने प्ले हो रहे थे। सो, यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप अपने फ़ोन से Studio Monitors को connect करो, क्योंकि जो केबल्स होती हैं RCA केबल्स, वो इतनी हैवी केबल्स नहीं होती हैं, इतनी अच्छी भी नहीं होती हैं एज़ कंपेयर टू आपकी XLR केबल्स जो होती हैं। XLR केबल आपको 600, 700, 1000 रुपीज़ की मिलेगी एंड आपकी जो RCA केबल्स होती हैं वो आपको 20 रुपीज़ में भी मिल जाएगी। और जहाँ सस्ती चीज़ मिलती है आप लोग अट्रैक्ट हो जाते हो, सारे के सारे लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं। सो रिकमेंड नहीं करूँगा यहाँ पे कि आप फ़ोन से अपने Studio Monitors को connect करो। Studio Monitors आपके उड़ सकते हैं, डैमेज हो सकते हैं। यहाँ पे मैंने सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट किया है सो that कि अगर आपके मन में ऐसा कीड़ा आ रहा हो, ऐसी कुछ सोच आ रही हो, सो इस वीडियो को देख लेना और अब ऐसा एक्सपेरिमेंट अपने Studio Monitors के साथ मत करना। सो गाइस, जैसा कि आपने देखा Studio Monitors तो वर्क कर रहे थे, लेकिन मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप ऐसा करो, क्योंकि उससे आप अपने फ़ोन का जो जैक है उसे भी डैमेज करोगे, क्योंकि जो केबल्स होती हैं वो काफ़ी हैवी होती हैं। हल्का सा भी खिंचा तो आपका फ़ोन हो जाएगा डैमेज। जो जैक होता है, ईयरफोन जैक 3.5 mm जैक, वो हो सकता है आपका डैमेज। साथ में आपने देखा था क्या बजिंग साउंड आ रही थी, वो भी प्रॉब्लम हो सकती है आपके Studio Monitors के साथ। सो, ये एक एक्सपेरिमेंट था, प्लीज मत करना, आप लोगों के लिए मैंने करा है, आप मत करना, कुछ नुकसान हो जाएगा फिर मुझे गालियां दोगे। सो, अगर ये वीडियो अच्छी लगी है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, प्लस ये वीडियो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ सो that उन्हें भी कुछ नॉलेज मिल जाए और अगर उनके मन में ऐसा कुछ तूफानी करने का इरादा है सो उनका मन जो है वो रुक जाए। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट्स हैं या क्वेरीज हैं सो कमेंट सेक्शन खुला है यार, आराम से यूज करो, पूछो मेरे से और साथ में सजेस्ट भी करो कि मुझे और कौन सी वीडियोस बनानी चाहिए। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।